हेलो फ्रेंड्स, madhu kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ baigan chap ki recipe, जिसे खाकर आपका मन एकदम चटपटा सा हो जाएगा। तो चलिए इसको बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बैगन लिया है। बैगन को अच्छे से धोकर रख लिया है।
यहाँ पे लिया है मैंने एक चम्मच सरसों, एक गांठ लहसुन, सात से आठ सूखी मिर्चा। मिर्चा इसमें थोड़ा ज़्यादा डलता है तभी तीखा चटपटा सा बनेगा। अब क्या करेंगे, एक मिक्सिंग जार में इन सारी चीज़ों को डाल देंगे और ज़रा सा पानी ऐड करके इसका हम दरदरा एक पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए महीन नहीं पीसना है, दरदरा पीसना है। देखिए इतना पे मैं इसका टेक्सचर दिखा दे रही हूँ, देख रहे हैं ना, इतना ही पे हमें पीस कर तैयार करना है। और बैगन को इस तरह हम इस तरीके के शेप में कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने बैगन को काट लिया है और रख देंगे इसे साइड में। अब एक बाउल लेंगे, इसमें पिसी हुई मसाले को ऐड करेंगे और साथ ही में ऐड करेंगे एक चम्मच भरकर आमचूर पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्चा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे। तो देखिए मैंने नींबू को निचोड़ कर इसमें ऐड कर दिया है। अब इन सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने मसाले को मिक्स कर लिया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे और गैस पे चढ़ाएंगे एक तावा। तावा लोहा के मैंने लिया है, आप चाहे तो नॉन स्टील में भी बना सकते हैं। पहले हम तावे को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही इस baigan chap को बनाएं क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे पाँच फोरन और इसे हल्का सा चटकने देंगे, चारों तरफ तेल को मिला लेंगे। जब ये चटक रहे हैं तब तक चलिए हम बैगन में चारों तरफ से इसमें मसाले हम लगा लेते हैं, यानी कि चारों तरफ से कोट कर लेंगे बैगन में मसाले को। और बैगन में मसाले लगाकर एक एक करके हम तवे पे डालते जाएंगे। बैगन में कहीं-कहीं मसाले नहीं लगे हैं तो मसाले को हाथ में लेकर इस तरीक़ा से हम चारों तरफ से लगाते जाएंगे जहाँ-जहाँ खाली जगह है। तो देखिए मैंने बैगन को मसाले में लपेट के डाल दिया है और एक तरफ से इसे हम दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। फिर इसे हम दूसरी तरफ पलट के पकाएंगे। तो देखिए मैंने पलट दिया है बैगन को और अच्छे से जहाँ जहाँ खाली जगह है बैगन पे तो मसाले को इस तरह उठाकर और बैगन पे हम लगाते जाएंगे। तो देखिए एक तरफ से पक चुका है, दूसरी तरफ भी हम पलट दिए हैं और इसे भी दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए मेरा बैगन दो मिनट हो गया है और अच्छे से पक गया है। अब क्या करेंगे, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, उसी तावे में फिर से तीन चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे, चारों तरफ तेल को फैला देंगे। फिर इसमें पाँच फोरन डालेंगे और हल्का सा चटकने देंगे। जब ये चटकने लगे तो बचे हुए बैगन में मसाले उसी तरह हम लगाकर सेम प्रोसेस से एक एक करके तवे में डालते जाएंगे। तो देखिए मैंने डाल दिया है बैगन को और इसके ऊपर से मसाले को अच्छे से कोट कर लेंगे, यानी कि लगा लेंगे और इसे अलट पलट कर सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे तेल में। तो देखिए मैंने सारे बैगन को बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे हम गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा तैयार है बहुत ही मज़ेदार तीखा चटपटा सा बैगन की ये रेसिपी, यानी कि baigan chap. हमारी तरफ baigan chap बोला जाता है, आपकी तरफ क्या बोला जाता है कमेंट में ज़रूर हमें बताएं। आप चाहें तो फ्रेंड्स इसे दाल चावल से खाएं या पूड़ी पराठे से खाएं, लेकिन ये दाल चावल से बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो फ्रेंड्स मेरे कहने पर एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार की रेसिपी है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों या फैमिली में अपने शेयर करें। अगर मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरा एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मैं मिलती हूँ ऐसे ही यूनिक और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.